Welcome everyone, मैं NIC और निक्समनी की तरफ से आपका इसे स्पेशल सत्र में, इससंड में स्वागत करता हूँ. और उस सेशन का नाम हम कहते हैं निक्स मेलनेस. जहां पर हम वेलनेस की बात करते हैं और वेलनेस का किसी न किसी तंपिक को लेके हर संड़े को 8 बजे 8 पीम एवरी संड़े हम लोग मिलते हैं और कोई टॉपिक को लेके हम सरल सहज लेंगविज में उसको समझने की कोशिस करते हैं एक अबजेक्टिव के साथ कि हम बहतर जिंदगी जी सकें बहतर स्वास्थिप्रापा सकें हेल्थ कंसस हो सकें अपने अंदर हिल्थ का गिल्ट पैदा कर सकें So to say, हिल्थ गिल्टी हो जाएं और जब आदमी गिल्टी हो जाता है तो उसको सुधारना शुरू कर देता है और यह हिल्थ कंससनेस और हिल्थ गिल्टीनेस सिर्फ अपने तक ना रखके spreading हिल्थ to your family, to your relatives, to your office colleagues, to your work colleagues से लेके मुहले में, शेहर में तो building well-deer community वाली बात हम करते हैं and that's what we work and next wellness जो session है वो इस बात के लिए इस उद्धिश्री के साथ चलता है आज का जो subject हमने लिया है, वो subject है कि आप अपने दिन भर में कितना active होते हैं active होने का मतलब कितना मेंनत करते हैं यह नहीं कुछ रहूं मैं कितना active होते हैं का मतलब होता है कि आप जो है कितनी energy में रहते हैं डल हो जाते हैं, battery discharge हो जाती है, energy खतम हो जाती है या energy बन ही रहती है जैसा आप सुबह में सुरू करते हैं वैसा charge साम तक रहते हैं क्या when you start in the morning का जो energy level है साम का energy level same रहता है क्या तो अपने आपको दिन भर super active बनाये रखने का आसान तरीका क्या हो सकता है इसके बारे में हम आज बात करेंगे easy way मैं बताऊंगा to stay super active day long थोड़ी देर तो कोई भी रह सकता है दोरने निकले जोगिंग करने निकले तो थोड़ा 100-200 मिटर 500 मिटर तो कोई भी दोर लेगा लेकिन वो बना रहेगा क्या वो पेस बना रहेगा और वो बिना थके बो होता रहेगा क्या तो इस पूरे चीज को सुरू करने के लिए मैं आपका chat box हमारे सामने रख लेता हूँ और फिर हम लोग बात करते हैं आपका chat अभी मेरे सामने आ गया और आप आप chat में respond करते रहें आप जितना जादा बढ़िया response करते रहेंगे हमारे को energy आपकी मिलती रहेगी और मैं energy reciprocate करता रहूंगा और आपको जो है बहतर तरीके से connect पाऊंगा so the question was आप अपने दिन भर को super active बनाये रखने के लिए अभी क्या करते हैं इस पे आने के पहले मैं एक सवाल आपसे पुछना चाहता हूँ और वो सवाल ये है कि how many hours you are able to work without getting tired बिना थके आप कितने घंटे लगातार काम कर पाते हैं दो घंटे, चार घंटे, छे घंटे, आट नो घंटे या एक घंटे भी नहीं काफी लोग यहां पर टाइप कर रहे हैं पाँच गंटे, आठ गंटे बहुत लोग लिख रहे हैं जो लोग आठ गंटे लिख रहे हैं, दस गंटे लिख रहे हैं उन लोग साइद मेरा सवाल नहीं समझे हैं 10 प्लस भी लिख रहे हैं, उन लोगों ने मेरा सवाल नहीं समझा है, फिर से मैं सवाल समझाता हूँ, जदि आप बैठते हैं, अपने आफिस में काम करने, तो एक बार आप लग गए काम पे, सर जुकाया, लैपटॉप में लगे, या कोई मशीन पे काम करते हैं, कुछ चीज में काम करते हैं, एक बार लग गए, तो कितने घंटे बिना मोनोटोनस हुए, बिना वो चाई की, सिगरेट की, और कॉफी की, या किसी तरीके के, you know, किक की तलब हुए, बिना कोई बोलता ना इसी लिए बोर हुए, mentally tired हुए कि physically tired हुए, यह important नहीं है, आपने break किया, लगातार कितने घंटे कर सकते हैं, कभी कोई बहुत इंट्रेस्ट की चीज हो, तो आप लगातार कर सकते हैं, नेट्फिक्स पे मूवी आ रही हो, या कोई वेब सेरी चल रहा हो, तो आप उसको लगातार देख लेते हैं, कोई आपके office में भी कोई ऐसा project हो, कोई काम हो, जिसमें passion आ जाता है, तो वो लगातार होता रहता है, दो दिन, तीन दिन निकल जाती है, आपके घर में कोई शादी हो, birthday हो, कोई function हो, तो आप देखिए, आपको ठकान नहीं आती, लगातार चलता रहता है, कोई अनुस्ठान हो रहा हो, कोई भगवान और कोई Allah, वहे गुरू, किसी को आप मान रहे हैं, वहां पे जदी कुछ चल रहा हो, तो पता चला कि आप करते चले गए, पता ही नहीं चला कब रात हुआ, कब दिन हुआ, कब क्या हुआ, भूग भी नहीं लगी, प् पता चला कि कुछ खाके देखते हैं थोड़ा कीचन में चकर लगा लिया थोड़ा ओफिस के कैंटीन में चले गए थोड़ा पैंट्री में चकर मार के आ गए थोड़ा-थोड़ा कुछ, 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 कुछ कहने का मतलब की continuation break हो रही है, यह physically हो सकती है, mentally हो सकती है, emotionally हो सकती है, किसी भी तरीके से हो सकती है, तो break हुआ मतलब आप tired हो गए, आप ठक गए है, अब लोगों ने काफी number अपने कम किये हैं, कोई चार घंटे बता रहे हैं, कोई कुछ घंटे बता रहे हैं, एक संतोष दुधांकर जी हैं, वो 100% 12 आर बता रहे हैं, परहपस है संतोष दुधांकर जी नहीं, सवाल को ठीक से समझा नहीं है, 12 hours, one cannot work without getting tired, that is the super super performance, when we are talking about 8 hours, you need to talk about blocks of that 8 hours, जब हम time blocking की बात करते हैं, तो 90 minute की time blocking would be a difficult time block, to complete without having a break, और 90 minute की जदी आप 3 time block दिन में पूरा करते हैं, तो you are supposed to be a super performer, with 90 minute time block completing, तो जदी आप office में काम करते हैं, 4 घंटे का एक slot, 4 घंटे का एक slot, बीच में lunch, तो जदी 4-5 घंटे का जो slot है, उसमें how many hours you are able to without getting tired, इस सवाल का जवाब हम कर रहे हैं, what do you do, अब कितने घंटे हैं उस पे हम बाद में आते हैं, what do you do, to keep your energy up, आप जो जदी बहुत बता रहे हैं कि 8 घंटे कर लेते हैं, 5 घंटे कर लेते हैं, तो आप अपनी energy को maintain रखने के लिए, क्या करते हैं, फोन को आपने सुबह में चार्ज किया, और फोन लेके हम आगे बड़े, तो फोन फुली चार्ज था, लेकिन उसके बाद फोन दिरी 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 दिरे ड्रेन होता गया, आप जब सुबह उठे तो फ्रेश जगे थे, फ्रेश तयार हुए थे, ब्रेक्फास्ट किया था और अब चालू हुए थे, दिरी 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 दिरे एनर्जी लेवल घटती जाएगी, एनर्जी लेवल डिफरेंट चीजों से घटेगी, आपके टेंपरेचर से भी होगी, अभी गर्मी बहुत जादा है, पसीने बहुत जादा आ रहे है, तो घर्मी में आदमी जल्दी ठक जाता है, तो टेंपरेचर, वातावरन, पुल्यूशन, आजू बाजु में किस तरीके का इन्वार्मेंट है, कितना इनर्जी आपको मिल रही है, कितना इनर्जी आपका ड्रेन हो रहा है, आपको energy मिलती रहती है unlike that phone phone को एक बार सुबह में charge करके निकल गए थे अब charge नहीं हो रहा था आप लगातार charge होते रहते हैं और लगातार discharge होते रहते हैं कहीं कहीं आप तेजी से discharge होते हैं drain हो जाते हैं phone में भी देखिए कभी कोई background में application चालू हो गई कोई malware आ गया तो malware application क्या करता है phone को heat कर देता है और phone अपने ड्रेन होने लग जाती है क्यों क्योंकि अंदर-अंदर कुछ चलता रहता है phone सामने off पड़ा हो है अंदर-अंदर कुछ चलता रहता है जदि आपने phone पे कोई video चला दिया कोई ऐसी चीछ चलाई जब प्रोसेसर ज़्यादा काम करने लग गया तो phone ज़्यादा तेजी से battery down होता है ठीक उसी तरीके से सरीर को जदि कुछ ऐसा काम करना पड़ जाए दिमाग को कुछ ऐसा काम करना पड़ जिसमें ज़्यादा involvement हो ज़्यादा चिलाना पड़े ज़्यादी मैं एक घंटे भी बात कर रहा हूँ तो सायद मेरी एनरजी ज़्यादा खपत होगी और जब तक उसके बाद बैठके मैं लैपटॉप पे काम करूँ तो एनरजी कम खपत होगी तो nature of work is one part that's a normal thing but there are certain abnormal things which we do not notice abnormal thing का मतलब कि हमारे बॉस ने मुझे क्या बोला मेरी टीम के साथ मुझे कैसे vibe मिली मुझे लोगों ने किस तरीके से respond किया मेरे office में किस तरीके से respond किया मेरे को किस तरीके का मेसेज आया मेरे को किस तरीके का phone आया मेरे social media पे جब मैं scroll कर रहा था Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, whatever तो वहाँ पर मैं किस तरीके की चीज़ों को follow कर रहा था, किस तरीके की चीज़ें हमारे feed में आ रही थी, news feed में वो हमको energy negative दे रही थी drain कर रही थी या हमको positive energy दे रही थी, charge कर रही थी मेरा लक्ष, मेरा goal, मेरा destination, मुझे charge कर रहा है yes, I will do it, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि देखके यह उतना दूर जाना पड़ेगा, क्या मेरे से तो नहीं होगा, तो आप discharge हो जाते हैं, it again depends on your motivation level, why you are doing that कोई भी चीज़ जब आप कर रहे होते हैं तो why you are doing that is important जदि why बहुत strong है तो energy level अपने आप आएगी energy कहीं से पैदा किया जाएगा motivation अपने आप आएगी लेकिन why I am doing it, I am not convinced only and I am trying to do it energy अपने आप discharge होता रहेगा आहार भी बहुत play कर सकता है, nutrient भी play कर सकता है, nutrition कितना है आपके अंदर, बहुत कुछ play करेगा बहराल मैं आप से सवाल ये पूछ रहा हूँ कि जब आप अपने आपको दिन बर काम करते रहते हैं और charge करने की बात करते हैं, तो charge करने के लिए आप क्या करते हैं, what do you do to keep your energy up यहाँ पे भी एन ताड़े साहब ने नासिक से जबाब दिया है, तंबाकू, चाय, इस्टिग्रेट, ऐसी कुछ चीजों का इस्तमाल करते हैं, very precise answer, thank you for this answer, चाय लेते हैं, कॉफी लेते हैं, कुछ लोग sugary drink लेते हैं, मतलब कोई aerated drink हो गया, कोग, पेपसी टाइप की चीज़ें हो गया, चाय हो, कॉफी हो, तंबाकू हो, गुटका हो, या फिर वो बोलते हैं ना, कि एक शुट्टा लेने चले गए, cigarette हो, तो किसी तरीके का कोई energy जो है, हमने लेने की बात की, स्क्रीन पर मैंने एक statement रखा है, और इस statement ये कहता है, कि I run on caffeine and nicotine, हैं, आप में से बहुत लोग अपने कोई से relate करते होंगे, और खुद नहीं relate करते हैं, तो आपके office में, आपके business में, आपके work में, कोई न कोई ऐसा आप जरूर जानते होंगे, जो इस तरीके का होगा, I run on caffeine and nicotine, ऐसा बोलता होगा, caffeine मतलब ये सारे cold drink और वो जो आपने energy drink की बात की, coffee की बात की, वो सब caffeine वाली बात हो रही थी, और nicotine का मतलब वो जो सुटा उटा अपने मारा था, वो सारी nicotine की बात हो रही थी, right, तो is this you, ये क्या आप हैं, या आपके जानने वाले कोई हैं, या आपके office में कोई हैं, जदि आप देखेंगे overall, तो तकरीवन जादा से जादा लोग आपको ऐसे मिलेंगे, जो लोग, they run on caffeine, they run on nicotine, आप देखिए, एक गंटे काम करने के बाद, आदे गंटे काम करने के बाद बोलते हैं कि, चाय मंगाओ यार, एक कड़क coffee मंगाओ, एक चाय पहले पीते, चलो एक cigarette का break लेते हैं, और फिर वो cigarette का break लेते हैं, फिर उसके बाद काम पे आते हैं, राइट, yes or no, give me yes or no, अब इसी चीज़ को जब समझने की कोसिस करें, कि जब हम caffeine और nicotine की बाद करते हैं, तो actually क्या होता है, caffeine की बात करें, तो caffeine is fine in moderation, जदि हम एक नियत मात्रा में हम coffee लेते हैं, और caffeine का इस्तमाल करते हैं, तो वो kick देने के लिए मदद करता है, आपको चुस्त कर देता है, लेकिन उसकी limit cross होती है, तो problem है, आपको जानके ताजुब होगा, कि जदतर लोगों में ये limit cross होती है, पहला problem, अब nicotine की बात करते हैं, nicotine is dangerous, and highly highly addictive, nicotine लेने वाला ये ज़रूर जानता है, बहतर तरीके से जानता है, कि this is highly addictive, उसके वसका नहीं होता है, एक cigarette, दो cigarette, और दो cigarette के बाद, चार cigarette होने में, और चार cigarette, आठ cigarette होने में, बिल्कुल टाइम नहीं लगता, और इतना ज़्यादा addictive होता है, कि वो कितना भी प्रकांड विद्वान हो, कितना भी सरकस कर ले, उसमें से निकलना, बड़ी मुश्किल बात होती है, क्योंकि वो addiction बहुत strong होता है, nicotine का addiction बहुत strong होता है, उसको जदि किसी बात का ख्याल आये, कोई thought process आये, कोई चिंता आये, कोई stress आये, वो अपने आप धीरे से cigarette निकाल लेता है, क्योंकि ये body अपने आप, वो जो है self-defense mechanism में चली गई है, जदि कुछ ऐसा दिमाग में आया, idea भी सोचना है, कोई काम ही कर रहे हैं, काम सोचते समय, जैसे ही दिमाग को काम पे लगाया, तो रत cigarette निकाल लिया, क्योंकि अपने आप वो process हो गई है, वो अपने आप उस तरीके से काम करने लगता है, अब जदि इतना addictive है, तो ये करता क्या है, तो सबसे पहले तो ये blood pressure को shoot कर देता है, ये shoot कर देता है, blood pressure को बढ़ा देता है, lung के साथ क्या-क्या करता है, उसको side में रखते हैं, हम अभी बात कर रहे हैं आपके energy level की, ये आपके blood pressure को shoot कर देता है, heart rate को बढ़ा देता है, आपके पूरे heart में, पूरे body में जो blood का flow है, heart के अंदर, उसको जो है pump करना सुरू कर देता है, और arteries को, धमनियों को narrow करने लगता है, क्योंकि उसमें atheroclerosis जैसी चीज़े होने लगती है, प्लाक जमना सुरू होता है, ठक के जमने सुरू हो जाते हैं, नलियां जो हैं, ब्लाक होनी सुरू हो जाती हैं, और ये सारा कुछ चलता रहता है, और जिस सुट्टा की हम बात कर रहे हैं, सिगरेट की, तो सिगरेट का जो धुआ है, वो cancer करता है, निकोटीन cancer नहीं कॉज करता है, होता है, सीधा लिखा रहता है, कि सिगरेट से cancer होता है, ऐसा नहीं कहता है कि भाई, और बड़ा साहितना बड़ा लिखा रहता है, सिगरेट का जितना बड़ा डिबा होता है, उतना बड़ा लिखा रहता है, उसके बाद भी, जो एकदम जामबाज लोग हैं वो उसके बाद दिन भर उसमें से पीते रहते हैं दिन भर पीते रहते हैं क्या thought process होगा सुचिए क्या addiction का strong level होगा वो सुचिए ये होता होगा और ये होने के साथ साथ ये समझने की बात है कि nicotine cancer नहीं कारक है nicotine से cancer नहीं होता है cancer cigarette पीने से होता है और cigarette में जो उतने तरह के chemical पाये जाते हैं जो harmful chemical पाये जाते हैं arsenic जैसी चीज़ पाये जाते हैं formaldehyde जैसी चीज़े पाये जाती हैं वो सारे के सारे chemicals आपके lung में जाते हैं और वो cancer cause करते हैं तो ये तो बात हुई कि हमने जो अपने energy level को बनाए रखने के लिए long hour काम करने के लिए हमने क्या किया caffeine और nicotine का 7 किया और caffeine और nicotine से क्या हो रहा है this is what we understand कुछ नया चीज मैंने नहीं बताया हमने recap किया आप बिलकुल जानते हैं क्या क्या होता है क्या हो रहा है फिर भी हम ले रहे होते हैं या कोई बगल में ले रहा होता है हम उसको समझा नहीं पाते हैं वो मान भी नहीं पाता तो solution क्या है जब तक किसी problem का solution नहीं दे if you have a problem you must give a solution otherwise there is no point तो मेरे boss थे जब मैं 20 साल पहले 20 साल पहले उनके साथ काम करता था तो उनका एक बड़ा अच्छा learning मेरे पास पूरी life में रहा और उस learning को मैंने अपनी companyों में हर जगह apply किया और मेरी पूरी की पूरी team उसको follow करती है और उनका theory ये था कि you always used to hate the problem and he always used to reward the person जो problem लेके आता था बात समझिये वो problem को hate करते थे problem नहीं चाहते थे सुनना नहीं चाहते थे problem लेकिन जो problem लेके आता था उसको वो बहुत ज़्यादा regard करते थे और उसका weightage बहुत मान के चलते थे पट एक सर्थ थी और सर्थ क्या था कि you talk a problem and you come with a solution you don't come with a problem ये बताने के लिए कि ये ये problem है problem लेके मता है there is a problem and come with two three solutions which you think is the solution पड़े and that is why you are manager that is why you are general manager, you are vice president, whatever if you have only problem then you are not a manager, you cannot manage this is what he used to say और वो learning मैंने ली और उस learning को लेके मैंने जहाँ भी काम किया हमारे हर subordinate को, हर team member को हमारी companyों के लोगों को हर जगह मैंने ये पहले दिन clear रखा कि come with a solution here we are talking about a problem कि हमें continuity बनाए रखने के लिए energy level बनाए रखने के लिए monotonous नहीं होने के लिए kick बनाए रखने के लिए हमें caffeine और nicotine की जरूरत है जो की harmful है problem ये है, solution क्या है so we need to talk about a solution what is the solution any other option कोई option है क्या caffeine निकोटीन के अलावा yes there are healthy options बहुत सारे healthy options है आप एक ginger का टी पी सकते हैं एक cinnamon टी पी सकते हैं green टी पी सकते हैं आप जो है fruit juice ले सकते हैं आप जो है कोई दूसरे तरीके अपना सकते हैं बहुत सारा कुछ कर सकते हैं there are options but सब में कोई ने कोई problem है अब आप बोले मैं तो office के table में बैठा हुआ था और office के table में बैठे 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 बाब ginger tea का बात बता दिया अब हमारे pantry में भी नहीं मिलता अब ginger tea बना के कौन देगा घर में बैठे थे तब तक ठीक था तो ginger tea बनाने उड़ गया तो काम का क्या होगा ginger tea नहीं मिला cinnamon tea नहीं मिला तो क्या हुआ यह हुआ तो क्या हुआ पता है भाई green tea तो green tea में तो भाई वो हमें तो उसका test नहीं जमा यह हुआ वो हुआ बनाएगा कौन होगा कौन तो सारे तकलीफ आ गए तो any other solution is there options are there but वो options क्या उतना काम करेंगे क्या जो काम हमारा वो caffeine कर रहा था nicotine कर रहा था तो yes there are solutions जो आपको same lasting jolt दे सकते हैं वही वाला kick दे सकते हैं वही वाला energy level दे सकते हैं और वो क्या हो सकते हैं तो berries हो सकते हैं और berries में भी कैसे blueberries, raspberries, blackberries इन तरह के berries की बात करें तो वो अच्छे खासे energy boosters हो सकते हैं आपके लिए और उनकी एक खासियत होती है berries की कि वो आपके body की जो energy craving है sweet craving जिसको कहते हैं मीठा खाने के लिए कैसा आपका body crave करता है आप उसके लिए एकदम जो है उतारू होते हैं कि मीठा खाने का मन करता है कि अभी कुछ मीठा हो जाए मीठा मिल जाए मीठा मिल जाए इसको कहते है craving हो रही है ब्याकुल है आपका सरीर उस मीठा के लिए तो यह जो मीठा खाने का मीठा पीने का या कोई इस तरीके का एक चाय हो जाए, कॉफी हो जाए जो आपको craving है that craving को यह berries बढ़ियां से address करते हैं almost completely try करके देखिए try करके देखिए यह बहुत बढ़िया काम करते हैं आप सुखी berries जदी कभी खरीदते हो इन सारे berries का जो मैं नाम ले रहा था यह सुखे हुए फार्म में आज कल इंडिया में सुपर मार्केट्स में पले पले है most of them you can buy it and keep it, थोड़े महंगे हो सकते हैं just take little और आपने खा लिया और पानी पीजिए और feel कीजिए कि क्या हुआ वही चाय और कॉफी आपको जरूरत सायद नहीं पड़ेगी इस तरीके से काम करेगी वो तो छोड़ दीजिए आप बहुत लोग आउला का कैंडी खाते होगी कितने लोग आउला का कैंडी खाते हैं बहुत लोगों खाना खाने के बाद मीठा खाने का तलब होता है या तो बॉड़ी क्रेव करता है मीठा खाने के लिए कुछ लोग आईश्क्रीम खाना चाहते है स्वीट खाना चाहते है आप ज़ादा मत कीजे एक छोटा सा वो जो क्या बोलते है आवला कैंडी का एक पीस ले ले एक दम छोटा सा उसका आधा टुकड़ा लेंगे तो भी चलेगा and just keep it in the mouth खाना खाने के बाद पानी वानी पी लिया आपने एक छोटा सा mouth में रख लिजे और रखके उसको चबा के खा मत जाएए उसको रखे रहेए and compare वो जो आपने आईस क्रीम खाया था वो जो मीठा खाया था जो आईस क्रीम के बिना आप नहीं रह पाते थे आप देखिये रह पाते हैं कि नहीं और आपको ताजूब होगा कि आप बढ़ियां से रह पाएंगे and it will work great why because Aula is also a wild berry इसके अंदर भी वो वो सारे चीज थे जिनके अंदर पूरी की पूरी वो ताकत है जो आपके उस craving को कम करेगा इसलिए मैंने बोला कि ये good energy boosting तत्वा उसके अंदर होते हैं जो आपके craving को कम करते हैं and I am going to suggest you an amazing product today जो आपके इस craving को बहुत ही convenient तरीके से कम कर सकता है amazing solution I will call it एकदम amazing option जो कि एकदम super healthy है super healthy है किसी तरीके का उसमें नुकसान नहीं है easy to use है दूसरा point easy to use use करने के लिए को टेंशन नहीं अधरक की चाय बनाने को नहीं बोला मैंने cinema on tea बनाने को नहीं बोला office के table में बैठे बैठे car में travel करते करते किसी client place पे meeting करते करते को presentation देते देते you can use it तीसरी बात economical है economical than tea economical than coffee economical than anything which you can take economical है किफायती है and the fourth thing is that you can use it anywhere कहीं भी आप इसका इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने घर पे अपने office में अपने work place में travel के दौरान anywhere you can use it तो क्या है वो amazing solution उस पे आते हैं और amazing solution जो मैं बताना चाहता हूँ उसका नाम है acti life गोयंग का ये एक product है जो drop form में है और इसका नाम है acti life LYF super berries का ये drop है six super berries से बना हुआ है ये जो है आपको super active रखेगा day long super charged रखेगा day long super antioxidant है ये ये जो है आपके oxidative stress को fight करेगा, कम करेगा और आपको young और energetic बनाए रखेगा आपकी उम्र के साथ साथ आप चल रहे हैं फिर भी आपको young और energetic बनाए रखने में ये मदद करेगा ज़िए आप इसको sip कर रहे हैं अब इसको समझने के लिए इनके अव्यावों को समझते हैं और फिर चीजों को समझते हैं power of berries to keep your day long active यहाँ पर मैंने सारे berries दिखाए हैं छे berries इसके अंदर है नूनी है, आवला है, गोजी बेरी है, ब्लाक बेरी है, अकाई बेरी है और ब्लू बेरी है select 6 berries इसके अंदर है and let us understand कि यह 6 बेरी काम कैसे करते हैं, how they work एक एक करके समझते हैं, सबसे पहले सबसे टॉप वाले को लेते हैं नूनी को और नूनी को समझने की कोसिस करते हैं, नूनी को तो आप जानते हैं और नूनी का बूस्टर भी है, तीनों काम करता है, लेकिन अभी जिस हम नूनी के format की बात कर रहे हैं, वो concentrate form में है, high concentrate form में नूनी को आपने drop के अंदर रख लिया अब ये करता क्या है 09, 09 जो है protein जो हमारे शरीर के अंदर है, उसके साथ काम करता है और अपने कोशिकाओं को ठीक से function कराने में मदद करता है ये सुनिश्चित करता है, 09 इस बात को सुनिश्चित करता है कि सरीर में जितनी भी chemical processes चल रहे हैं, thousands and thousands of chemical processes चल रहे है, सारा कुछ enzymatic reaction से चल रहे है, signals भी जो लिये जा रहे हैं, मैं आपको देख रहा हूं, बता रहा हूं, आप मुझे देख रहे हैं, बता रहे हैं, आप ट तरीके के processes, chemical process body के अंदर चल रहे हैं, और उन सब process को सुचारू रूप से चलाने का काम जो है, ये कर रहा है, अब आप connection निकाल पा रहे होंगे कि उसका दो drop लेने से क्यों आप super active हो जाएंगे, क्यों आप अपनी energy level maintain रखेंगे, because आप वहां पे address करने जा रहे हैं, उसके concentrate को अपने पानी में लेने के साथ, so we are talking about this, नोनी एक और चीज़ करता है, ये rich है, antioxidant तो है ही, super, लेकिन rich है, vitamin C में, vitamin B3 में, vitamin A में, iron में, इन सारी चीज़ों में rich है, imagine, if इसका concentrate drop आपके पानी में होता है, जो आप पानी sip कर रहे होते हैं, तो ये आपको एक different level की energy देता ह है, different level का charge up देता है, और ये सही मायने में instantly वहाँ पे आपको action दिखता है उसका, ये great source है, biotene का भी, इसमें folate भी है, और इसमें B vitamins की group है, तो ये जो B vitamins हैं, वो क्या करते हैं, आपके food को energy में convert करने का काम करते हैं, खाना तो आपने खा लिया, लेकिन उसको proper energy में convert करने का काम ये कर रहे हैं, and that is where it works, नोनी को pain relief के लिए मना जाता है, येस, आप सब जानते हैं, नोनी को pain relief के लिए मना जाता है, बहुत बढ़िया है, विकोज इसको natural pain reliever, pain killer कहते हैं, तो ये जो natural pain relief का बात करें, या इसको ये कह सकते हैं कि ये endurance को boost करता है, ज़िए आप zim कर रह हैं, extended working hours काम कर रहे हैं, कभी-कभी कैसा होता है, कि हम जो है, 4 गंटे, 6 गंटे, 7 गंटे काम करने की बात रखते हैं, 8 गंटे का office होता है, या work होता है, और कभी-कभी हम 12 गंटे, 14 गंटे काम कर रहे होते हैं, yes, yes, मैं कभी-कभी 15 गंटे काम कर रहा होता हूँ, जब आप extended ended working hours काम कर रहे होते हैं, तो क्या कर रहे होते हैं, आपको endurance को boost करने की जरूरत होती है, ठीक उसी तरीके से जैसे आप जब जिम में जाते हैं, और जदी extra reps मारते हैं, extra workout करते हैं, extra cardio करते हैं, तो आपको endurance को boost करने की जरूरत होती है, नोनी इसी बात के लिए जाना जाता है, व तनाव को जो reduce करने की बात की जाए तो नोनी का effect सबसे बढ़िया होता है stress reducer या stress reliever के लिए नोनी को बढ़िया जाना जाता है तनाव reduce करने के साथ साथ यह आपके cognitive function को भी बहतर करता है अब आप इसको realize करके देखिए day to day work में जाके देखिए आज जिस तरीके के stress में हम काम कर रहे होते हैं tension में काम कर रहे होते हैं तनाव एक बात होती है और cognitive function एक बात होती है दिमागी रूप से cognitive function आपका कितना strong चल रहा है जदि cognitive function को आपने बहतर किया और तनाव भी manage हुआ तो आपकी performance बढ़ेगी की नहीं बढ़ेगी yes or no give me a response in the chat box आपकी cognitive function बहतर हो जाए और आपका तनाव भी control में रहे तो आपका output बढ़ेगा अपने आप आप देखिए कोई बात से आप तनाव में आ जाए देखिए output घट जाएगा आपका cognitive function ठीक नहीं चले तो देखिए आपका output डट जाएगा और इसी लिए बोलते हैं ना कि बादाम खाने से दिमाग strong होता है वो उस तरह की कुछ बाते हो रही हैं तो आप जो है cognitive function को focus करें तो नोनी उसके लिए बढ़िया काम करता है नोनी एक और चीज़ करेगा जदी आप इसकी concentrate की बात करें तो anti-bacterial है, anti-fungal है, anti-inflammatory है और anti-histamine property की से less है अब इन सब चीजों को जदी आप day-to-day में apply करके देखें तो आपको पता चलेगा कि ये आपको ज़्यादा ticking रखेगा ज़्यादा spinning रखेगा और ज़्यादा ज़्यादा energy के साथ रखेगा और आप बहतर काम कर पाएंगे और इसके history में जदी जाते हैं तो polynesia में इसका ज़्यादा चलन रहा, वहाँ ज़्यादा उगता है तो हज़ारों साल का इतिहास है कि polynesian हमेशा से आप Google करके देख सकते हैं polynesian हमेशा से नूनी को ठकान कम करने के लिए इस्तेमाल करते थे ठकान कम करने के लिए इसका इस्तेमाल polynesia में होता था इसका मतलब यह हजारों साल पहले होता रहा है इसका मतलब कि यह tested and proven product था जिसका आपके ठकान से बैटरी के चार्ज होने से बचाने के लिए या बैटरी को recharge करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था तो नूनी आपको मदद कर सकता है physical activity के लिए energy level बढ़ाये रखने के लिए और ठकान को fatigue को control करने के लिए तो हमने पहला product की बात की उसके अंदर छे घटक हैं छे berries की मैंने बात की तो पहला berry हमने डिसकस किया नूनी था अब चलते हैं दूसरे घटक की तरफ दूसरा जो berry है गोयंग active life में उसका नाम है black berries यह मैंने तस्वीर रखी है आपके सामने black berries की ब्लाक बेरी के अंदर भरके phytochemicals हैं और जो इसमें एक प्रमुख phytochemicals है उसको हम anthocyanines कहते हैं ब्लाक बेरी का जो core component जो bioactive compound है वो anthocyanine नाम का एक phytochemical है अब यह करता क्या है anthocyanine यह जो है cells को protect करता है free radical से black berries excellent source है vitamin C का और manganese का manganese और vitamin C इसके अंदर हैं इसके अलावा इसमें magnesium भी प्रचूर मात्रा में है अब magnesium क्या करता है तो magnesium को एक body के लिए miracle worker कहा जाता है magnesium is a miracle worker for your body ऐसा क्यों कहा जाता है क्योंकि आप जब continuous काम कर रहे होते हैं तो magnesium एकदम कर्मठ worker का काम करता है आपके लिए और ये हमें हमारी body को absolutely जरूरी भी है essential है ऐसा नहीं है कि shock से उस worker को लिया तो जरूरी भी है तो magnesium energy create करने में मदद करता है protein formation में मदद करता है muscle movement में मदद करता है और nervous system के regulation में भी मदद करता है अब मैंने जो चार बाते कही nervous system regulation, muscle movement, protein formation और energy level आप समझें कि सारा दिन जो भी कुछ आप कर रहे होते हैं उसमें इन ही चारों चीजों की जरूरत पड़ती है तो blackberry कितना बढ़िया से आपको जो है इस energy को restore करता है या energy बनाए रखता है blackberries को थोड़ा और समझते हैं blackberries में potassium मात्रा में होता है अब potassium बनाना जैसे आपने क्या किया कभी देखिएगा दो केला खा लिजे तो आपको क्या होगा energy pump up जैसा महसूस होगा mood अच्छा लगेगा yes yes क्योंकि आपने potassium लिया तो blackberries के अंदर भी potassium है अच्छी मात्रा में potassium एक important nutrient है क्योंकि ये जो है sodium का balance आपकी body में बनाए रखता है और sodium का balance बनाए रखने का मतलब क्या हुआ कि आपका blood pressure को control में रखता है सोडियम की मात्रा बनाए रखता है और blood pressure को control में रखता है अब अनुमान लगा ये कि जदि blood pressure ही आपका control में है आपको BP है कि नहीं है इसकी बात नहीं हो रही है तो भी जदी हमारा ब्लड प्रेशर नियंत्रित रहे तो हम जादा देर तक टिकेंगे येस और नो कितने लोग समझ रहें कि हम जादा देर तक टिके रहेंगे आप जदी एक जॉगिंग करना सुरू किया और जदी आप पेस बनाए रखें तो आप 10 किलोमेटर जा सकते हैं हाफ महराथन जा सकते हैं फुल महराथन जा सकते हैं लेकिन यहां से मैंने पूरा जी जान लगा के दौरना सुरू किया प्रेशर बढ़ा लिया तो 100 मिटर, 200 मिटर, 500 मिटर बहुत हो गया उसके बाद मैं बैट जाओंगा so that is that blood pressure को भी control करता है because यह जो है आपके sodium level को manage करता है कौन सा चीज manage करता है potassium जो इसके अंदर है अब potassium एक और चीज़ करता है carbohydrate को glucose में convert करने का काम करता है carb को sugar में convert करने का काम करता है glucose क्या करता है glucose आपको energy देता है instant energy मतलब glucose अब आपने रोटी खाया चावल खाया ये खाया वो खाया खाना खाया carbohydrate लिया carb को sugar में carb को glucose में जो energy है उसमें convert करने का काम potassium करता है और यह इसमें है और इसलिए blackberries एक दूसरा component था हमने 6 component इसकी बात की गोयंग active life में अब तीसरे component की बात करते हैं तीसरे component का नाम है गोजी berries ये हिमाले के high altitude में पाया जाता है जादा करके तिबत में लदाख में पाया जाता है high altitude में high altitude का मतलब एकदम उचाई पे और फिली चोटियों के उपर जाके तो ये गोजी बेरी का इतिहास बहुत पुराना है जो documented इतिहास है उसमें भी 5000 पुराने सालों में भी गोजी बेरी का बढ़िया विवरन है और मैं थोड़ा सा TCM से connected हूँ मेरे पास TCM की qualification है traditional Chinese medicine जिसको कहते हैं और मैंने चाइना में काफी वक्त बिताया है इन चीजों में और वहाँ पे मैंने देखा कि गोजी बेरी मतलब गोजी बेरी भगवान मतलब गोजी बेरी हर चीज में गोजी बेरी 5000 साल से ज़्यादा पुराना इतिहास traditional Chinese medicine का है गोजी बेरी के मावले अब गोजी बेरी करता क्या है उसको समझते हैं गोजी बेरी mental sharpness के लिए जाना जाता है stress level को कम करने के लिए जाना जाता है अब इन दोनों चीजों का इस्तेमाल day to day life में लेके देखे आपने work में लेके देखे चाहे आप factory में काम करते हैं या site पे काम करते हैं या court कचरी में काम करते हैं कोई educational institute में है या फिर कोई दफतर में है या कोई stress वाले business में है या कोई software और IT में बैठे हुए है या कोई police वाले और military वाले job में है कहीं पे आप लेके देखिए ज़दी mental sharpness और stress ज़दी low हो जाए तो आपकी productivity बढ़ जाएगी कि नहीं yes or no yes yes आपकी productivity बढ़ जाएगी करता है यह वो बात हुई अब एक और चीज़ करते हैं गोजी वेरी को चाइना में बहुत ज़्यादा इस्तमाल करते हैं sexual power बढ़ाने के लिए आपकी energy level को boost करने के लिए और उसमें यह करता क्या है तो यह आपके blood flow को बढ़ाता है शरीर में आपके blood flow को बढ़ा देता है उससे होता क्या है तो energy enhancing oxygen जो है उसका flow बढ़ जाता है सीधे-सीधे blood flow बढ़ा दिया blood के अंदर जो लाल रक्त कन है red blood carpals है वो oxygen को carry कर रहा है तो सीधे-सीधे आपका जो energy enhancing oxygen है उसका flow जो है आपकी body में बढ़ गया और गोजी बेरी को जो है एक concentrated source माना जाता है antioxidant का super antioxidant क आप अनदाशा लगाईए कि आप work कर रहे हैं, office में कर रहे है, business में कर रहे है, कोई दफतर में कर रहे है, court का चैरी में कर रहे है अपने office क्या बोलते है, field job में कर रहे है, कहां पे भी आपकर रहे हैं जदी आपकी एकांगर इचित्ता आए, ध्यान आए, focus बढ़ जाए, तो क्या होगा, आउटपुट ज़्यादा मिलेगा, याद कीजिए जब हम स्कूल में पढ़ते थे, तो एक कोई NCRT की पतली बुक होती थी, उसमें इंट्रेस्ट ही नहीं आता था, वो एक चाप्टर, एक पेज लेके कभी-कभी दो-दो हंटे, तीन-तीन घंटे तक पढ़ते रहते थे, उसमें से कुछ निकल के ही नहीं आता था, क्या हो रहा था, फोकस, कंसेंट्रेशन, एकागरचित्ता, ध्यान, मिसिंग है, वहां मन नहीं लग पाड़ा है, लेकिन वही कोई उपन्यास कोई पढ़ रहा हो, आप देखिए, उपन्या से पढ़ता रहा जाता, क्यों? क्योंकि लगन लग गई, ध्यान लग गया उसमें, मजा आया, मेहनत, पता नहीं चल रहा है, आदमी पढ़ता चला जा रहा है, क्यों? क्योंकि एकागरचित्ता आ गई, कंसेंट्रेशन आ गया है, और वही चीज कभी-कभी आपके वर्क में लेकिन जदी फोकस कंसेंट्रेशन और भी तरीके से बढ़ सकती हो, तो ये चीज गोजी बेडी बखू भी कर सकता है, और इसी बात के लिए ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसीन में पाँच हजार से जादा सालों से इसको जाना गया है, और ये वो काम करता है, फटीग को ब अकाई बेरी का भी कंसंट्रेट है इसके अंदर, अकाई बेरी क्या करता है, अकाई बेरी आपकी इनर्जी को बूस्ट करने में अहम रोल निवाता है, इट प्लेज अ की रोल इन बूस्टिंग योर अनर्जी लेवल, और ये आपके हेल्थ को सपोर्ट करता है, इस मायमने में कि सरीर के जितने भी major functions हैं बचपन में देखिए biology के book में आपने पढ़ा होगा कि skeleton system, muscular system, digestive system, nervous system, circulatory system, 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 यह सारे के सारे अलग-अलग systems हैं तो यह जो systems हैं इन systems को properly support करता है, energy level को boost करता है और यह जो है akaiberi को इसी लिए energy booster के नाम से जाना जाता है this is energy boosting बेरी और यह जो है इसी लिए fatigue को combat करने के लिए जाना जाता है, तनाओ को कम करने वाला माना जाता है, mental exhaust हो जाते हैं कभी-कभी आप देखिए कभी-कभी आपका energy level बना हुआ है, खापी के तगड़े बैठे हुआ हैं तो जो आपका mental exhaust हो जाने वाली बात हो जाती है, उसको ये reverse करने का काम कर सकता है, उसको बहतर करने का काम कर सकता है और उसको exhaust धीरे-धीरे हो उसका काम करता है, इट contains omega acids, काई बेरी का खासियत क्या है, इसमें omega acids है, जो आपके metabolism rate को improve करता है अब सोची कि जदी metabolism का rate ही बर जाए, तो क्या होगा, आपकी पाचन बहतर हो जाएगी, आपकी calorie का consumption प्रापर शुरू हो जाएगा और आपको जो है, ज्यादा lighter महसूस होगा, ज्यादा energetic महसूस होगा, आप अपने आपको हलका महसूस करेंगे, ज्यादा energetic महसूस करेंगे और जो last वाला है, स्वरी, second last वाला पाँचवाँ, that was fourth one, ये पाँचवाँ जो है, वो है blueberry blueberry क्या करता है, blueberry का concentrate की बात करें, तो blueberry loaded है, powerful antioxidant से, energy boosting carb के साथ, vitamins हैं इसके अंदर, vitamin A भी है, vitamin C भी है, इसके अंदर magnesium है, इसके अंदर potassium है, इसके अंदर folates है, ये सारे के सारे blueberries में भरे हुए है, और ये सारे के सारे nutrient, phytochemicals हैं, और ये जो blueberry, phytochemicals से last हैं, और ये जो blueberry है, ये जो है, free radical का जो built-up होता है, उसको nullify करता है, उसको कम करता है, उसको break करता है, पतलब एक तरीके से आप बोलें, तो stop करता है, आपके free radical के built-up को, और result क्या होगा, परिणाम क्या निकलेगा, जदि उसके built-up को ही कम कर दे तो, मान लिए कि कोई ची गल्ट देता है, एक और इसकी खासियत है, blueberry की, और वो खासियत है, कि ये depressive symptoms को कम करता है, जब depressive symptoms की बात करें, तो ये थोड़ा ज्यादा, कम ज्यादा सब में पाया जाता है, किसी की बहुत ज्यादा है, तो उसको psychiatrist से मिलने की बात आ जाती है, लेकिन zero किसी में नहीं होत हो, हो सकता है, situational कोई depressive symptom हो रहे हो, उस assignment को लेके हो रहे हो, उस team को लेके हो रहे हो, दो-चार उसमें नमूने हो आपके team में, जो काम ही नहीं कर रहे हो, कुछ लोग पीछे खीच रहे हो, को buyer, supplier, associate, vendors, ऐसे हो जो आपको और तकलिफ कर रहे हो, तो depressive symptoms को fight करने के लिए भी blueberries is एक एक बहतरीन चीज है, तो ये क्या करता है, body और mind को recover करने में काम करता है, stress को कम करने में काम करता है, और cellular injury को fast recover करता है, cellular injury दिन भर आपका होता रहता है, उसको fast recover करता है, अब हम बात करते हैं, छटे बेरी की, जो की last है, ये जो छटा बेरी आपके goyang active life में है, उसका नाम है gooseberry, जिसको हम कहते हैं आमला, और उन भेरी आमला, जो भारत में प्रच्चूर मात्रा में पाया जाता है, और हम इसको ज़्यादा भाव नहीं देते हैं, क्योंकि ये 150 रुपे किलो मिलता है, कही न कहीं मिल जाता है, हर जगह मिलता रहता है, तो हम इसको ज़्यादा भाव नहीं देते, हम यही berries को बहुत ज़्यादा भाव देते हैं, अब मैं आपको इसके भाव की बारे में बताता हो, कि ये तो 150 रुपे किलो मिल जाता है, सालोँ भर अबेल होता है, हम बहुत ज़्यादा इसको भाव नहीं देते हैं, लेकिन क्या आपको मालुम है, कि आ आवला के बारे में क्या क्या जानते हैं, आवला के बारे में जानते हैं, इम्मुनिटी के लिए बहुत अच्छा है, डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा है, आवला पाचक, पाचक हो तो आवला के बिना नहीं होगा, त्रिफला हो तो आवला के बिना नहीं होगा, जानते येस, येस, जानते है, और क्या जानते है, इम्मूनिटी हो गया, पाचन हो गया, और क्या जानते है? Weight Management जानते होंगे आप लोग, Weight Management के लिए आवला बहुत बहुत बेतरीन यूज होता है और Weight Management के टकरीबन हर सपलिमेंट में, मैं खुद एक फर्मिलिटर हूँ आवला का इस्तेमाल जरूर करते हैं और क्या पेन रिलीवर है आवला बहुत अच्छा पेन रिलीविंग का काम करता है तो आवला पेन रिलीविंग के लिए है आवला जो है वाइरल इंफेक्शन को कम करता है वाइरल इंफेक्शन के लिए बहतरी न्परडक्ट है तो आउला उसके लिए जाना जाता है Blood Purifier का काम करता है आउला Natural Blood Purifier आप कह सकते हैं वो आउला है इसके लिए जाना जाता है तो यह सब चीज तो हम आउला के बारे में जानते हैं और भी बहुत सारी चीज़ हैं। आप जाहे बाल के लिए आउला का इस्तमाल करते हैं। स्किन के लिए आउला का इस्तमाल करते हैं। कितने लोगों ने बाल में आउला लगाया हुआ है बच्पन में और अभी भी लगाते हैं। आवला का पानी से बाल को दोते हैं, बाल को naturally black करने के लिए आवला का इस्तमाल करते हैं, इस्किन ग्लो लाने के लिए आवला का इस्तमाल करते हैं, तो आवला के जितने गुन निकाले हैं, बहुत ज़्यादा है, भाव प्रकाश निघंटू जो हमारा इतना ज़्यादा पावरफुल है, यह तो है, लेकिन अब बात करते हैं, एंटी ऑक्सिडेंट की, यतने भी बेरी अभी हम गिन रहेते हैं, नोनी से लेके, ब्लाक बेरी, अकाई बेरी, ब्लूबेरी, रस्बेरी, जो भी हम बेरी इस की बात करें, उसके सामने हम आवला को को भाव देते हैं क्या, yes or no, no, yes, हम भाव नहीं देते, बिलकुल नहीं देते, क्यों, क्योंकि हम समझते हैं कि आवला यह तो घर की मुर्गी दाल बड़ावर, yes or no, कितने लोग जानते हैं, घर की मुर्गी दाल बड़ावर, यह कावत हमां मिसा कहते हैं, तो हम आवला को उत से powerful antioxidant है and it is far more powerful antioxidant than all those popular berries blackberry को बोलो, blueberry बोलो, gozi berry बोलो अनार बोलो, या फिर turmeric की बात करें न हल्दी को हम बोलते हैं कि बहुत बड़ा antioxidant है येस है, लेकिन आवला के सामने ये सब पानी भरते हैं इनसे कई गुना जादा powerful antioxidant आवला है क्योंकि औराक वैल्यू जो इसका है उसके size को कोई match नहीं करता और इसलिए इसे धरती पे पाये जाने वाला strongest natural antioxidant माना जाता है आवला को अब इस आवला को जदी आप लें तो फिर इसकी पंजनसी होगी, इसका खटापन होगा इसके लेने का method होगा, कोई और तरीका होगा जदी इसका extract हो, इसका concentrate extract form में हो एक दम और वो जदी आपके पानी में हो जो कि आपको पता भी नहीं चले कि यह आवला पी रहे होगा और वो मिल जाए तो कितना बहतरीन होगा आईरवेद के हिसाब से जदी बात किया जाए तो आवला में cooling effect है शीत विर्य कहते हैं, यहाँ पे काफी लोग जदी आईरवेद के जानने वाले होंगे और इस तरीके के प्रकृती को follow करते होंगे विकृती प्रकृती तो वात कफ पित वाली बात करें या उष्ण और शीत की बात करें तो शीत विर्य नाम की चीज आपने सुना होगा तो आवला को शीत विर्य कहते है इसलिए इसमें cooling effect है अब एक बात बताईए कि आप जदी काम कर रहे हों कितने भी degree temperature हो, काम कर रहे हों जदी आपको AC चला दिया जाए या थोड़ा सा temperature दो डिगरी कम कर भी आ जाए बाहर का ताप माना तो क्या आपकी productivity बढ़ जाती है कि नहीं Yes or No? Yes, बढ़ जाती है आपकी productivity क्यों? क्योंकि आपको थोड़ा सा cooling effect मिल जाता है आप अपना धिमाग शांत कर लें तो थोड़ी cooling आती है productivity बढ़ती है Yes, बढ़ जाती है एक और cooling करके कभी देखिएगा जिसको कि हम कहते हैं न शीतल प्राणयाम कितमे लोग शीतल प्राणयाम करते हैं शीतल प्राणयाम का मतलब होता है कि आप अपने होट को सीटी जैसे बजाते हैं किजिए और सीटी बजाने के लिए बाहर सीटी मत बजाईए अंदर हवा खीचिए करके हवा खीचिए सीटी बजाने के स्टाइल में आवाज निकाले बिना हवा को खीचिए और जदी होट को बना के जदी आप हवा खीचेंगे तो invariably आप नोटिस करेंगे बहले टेंपरेचर बाहर 45 डिग्री टेंपरेचर चल रहा हो आज की गर्मी में अब कभी ऐसा खीच के देखिए एकदम सीतल हवा अंदर आएगी येस येस इसी को सीतल प्रणायाम कहते है सांस छोर खीच रहे हैं सीतल एकदम तो कोई भी चीज जब सीतल करेंगे और कभी भी आप जदी ज़्यादा मोनोटोनस हो रहे हैं ठक रहे हैं तो सीतल प्रणायाम दोबर कर लिजिए और उसके बाद देखिए दोई बार एक से देर मिनट और उसके बाद जोगी आप फिर से काम पर लगिए आप देखिए बहुत बढ़िया महसूस होगा चार डीप ब्रेथ लिजिए डीप ब्रेथ लिजिए चार बार एक मिनट पचीस-पचीस सेकेंड का चार बर डीप ब्रीथ लिजिए और आप देखिए डेर दो मिनट के अंदर आप जो है एकदम शांत, cool महसूस करेंगे थोड़ा सा तो cool होने पर productivity बढ़ती है ये बात हमने अवी तक समझी अब समझी है कि ये जदी इसकी शीत विर्य प्रकृति ही है ये cooling effect देता है तो ये किस तरीके से आपकी body को आपकी body के temperature को regulate करेगा फोड़ा सा, इतना फोड़ा सा कि वो आपको productivity की तरफ ले जाएगा energy enhance करेगा, आपको boost करेगा और ये cooling property जो आवला का है वो क्या करता है खास काम जो करता है ये cooling property वो ये कि वो पित को balance करता है वात कफ पित होती है na, पित को balance करता है और जब पित्त को बैलेंस करेगा तो वो जो है stomach acid को naturalize करता है और जब naturalize करेगा तो यह जो है body के inflammation को कम करने में सीधा सीधा योगदान मिलेगा और यह सारा कुछ आपको ज़्यादा stable बनाता है ज़्यादा charge करता है आपको ज़्यादा energetic बनाता है day long battery charge रखता है और सबसे important यह है कि यह सारे के सारे berries अभी तक हमने 6 berries का चर्चा किया यह आपके free radical को और oxidative stress को कम कर देते हैं अब यह free radical oxidative stress क्या है यह आप बिलकुल अलग-अलग sessions में समझते रहे हैं but quickly in two minutes मैं समझाने की बात करता हूँ कि यह free radical का चकर है क्या oxidative stress जिसकी इतनी बात हम कर रहे है वो क्या है क्या है यह free radical oxidative stress क्या है आईए मैं आपको सिर्फ दो मिनट में समझाता हूँ और वो भी बिलकुल सरल भासा में कि यह क्या है यह तस्वीर देखिए यहाँ पर एक छोटा बच्चा है सायद बेवी है और एक जो है बुढ़े वेक्ति हैं शायद 900 साल के हैं जैसे जैसे हमारी उमर बढ़ती है body change होता रहता है continuous body change होता रहता है और यह जो change है वो body के कोशिकाओं में होता है cells में होता है organs में होता है और लगातार change होता रहता है excess oxidative stress जो होता है वो directly हमारे बिमारियों से connected होता है हमारी aging से connected होता है और इस तरीके की problem से connected होता है formation जो new cells का है और destructions जो new cells का है cells बने हुए cells का है वो एक process है नए कोशिकाओं बनती हैं और कोशिकाओं बिगटित होती हैं हमेशा every second millions of कोशिकाओं millions of एक दो हजार नहीं millions of कोशिकाओं हर second में बनती हैं नई और बिगट जाती है नस्ठ हो जाती है तो production भी हो रहा है और destruction भी हो रहा है जदि यही आमदनी अठनी खर्चा रुपईया होने लगे तो आदमी की बुढ़ापा सुरू हो जाती है और जदि आमदनी जादा हो रहा है खर्चा कम हो रहा है तो आदमी युवा बनता रहता है जवान होता रहता है ग्रो होता रहता है तो इसको किस तरीके से देखें त तो यह क्या होता है यह रेशियो जो है डेट सेल्स का बढ़ता चला जाता है और यह रेशियो और यह नाचुरल एजिंग प्रॉसेस है इसमें कुछ भी गलत नहीं है इसमें प्रॉसेस स्वस्थ रहके हमें क्या करना होता है नाचुरली एज होना होता है बिना किसी बीमारी के बिना किसी बात के जदिया आप एजिंग में जा रहे हैं तो यह बेस्ट एजिंग है आज के modern life में जब बात करें भाग दोर वाली जिंदगी में बात करें प्रदूशन भरी जिंदगी में बात करें तो हम क्या कर रहे हैं mental और physical stressful condition में काम कर रहे हैं हम जो है 24 गंटा काम करने की कोसिस कर रहे हैं हम gadget से less हैं तो cells और जो dead cell और नई cell वाली जो गणित है वो पूरी की पूरी बिगर चुकी है वो ratio कहां का कहां हो चुका है और यह जो है जो हो रहा है इसको कहते हैं early aging early aging क्या क्या करता है आपको weakness की तरफ ले जाता है आपको कमजोर करता है आपकी immunity घटाता है आपके बाल को सफेद करना सुरू करता है बाल को जढ़ाना शुरू करता है hair thinning होने लगती है स्किन जो है डल पर नहीं सुरू होती है, स्किन पर स्पॉट्स आने सुरू हो जाते हैं, जुर्यां बनने लगती है, स्किन की टाइटनिंग कम होने लगती है, रिंकल्स आते हैं, स्किन पर कोई-कोई अजब तरीके के स्पॉट्स दिखने लगेंगे, एज स्पॉट्स जिसक पहते हैं, फटीग होगा, स्लीप की·कॉलिटी घटाएगा, आपकी नींद की क्वालिटी कम होगी, जितना बेबी आराम से सो रहा था, वैसा आप धीरसेद्रे आप नहीं सो रहे हैं, किसी पिता जी से पूछी हैं, बुजर्ण से फर्क पड़ता है, आपके output पर फर्क पड़ता है कि आप एक घंटा में कितना काम कर रहे थे और वही वाली बात जो मैंने पहले slide पर पूछा था कि how many hours you are able to work without getting tired उस पर फर्क पड़ेगा, पहले जदी आप 8 घंटा काम कर पाते थे तो आप घटके घटके वह दूसरा घंटा में बदल चुका है और वह problem हो चुका है after 60 typically retirement year पकड़ के चलें तो after 60 यह होता क्या है तो आप जो है यह तरह के problem phase करना सुरू कर देते हैं और यह age related problems होने लग जाते हैं heart cup problem diabetes, blood pressure, kidney कमजोर होने लगी, liver में कोई problem हो गया, इधर कुछ हो गया, cytica हो गया, यह हो गया arthritis हो गया, यह problem आगई, वो problem आगई, यह चीजें चलती रहती है cataract हो गया, विसकी surgery करानी है वो करना है और आज की भागदौर में जहां हम extended working hours में काम कर रहे हैं हम जो है sedentary हो रहे हैं inactive रहते हैं, सोफा में पड़े रहते हैं कुर्सी में बैठे रहते हैं, लगातार काम कर रहे होते हैं लेकिन बैठे रहते हैं तो physical activity घट गई तनाव ले रहे होते हैं, radiation ले रहे होते हैं, electromagnetic food की quality कम हो गई, junk food खा रहे होते हैं, chemicals और pesticide residues ले रहे होते हैं नींद कम ले रहे होते हैं ये सारा का सारा factor क्या करता है तो हमको oxidative stress की तरफ ले जाता है और free radicals पैदा करता है हमारे शरीर में oxidative stress को simple तरीके से ऐसे समझ सकते हैं कि एकदम ताजा टमाटर है, थोड़ा खड़ाब होने लगया और सड़ गया, ये आपका normal cell है ठीक उसी तरीके से cell जो है free radicals के दौरा attack किया गया, तो बीच वाला बन गया और उसके बाद सड़ के खड़ाब हो गया cell with oxidative stress damage हो गया aging इसी को कहते हैं aging एक phenomena है जो directly oxidative stress से और free radicals से connected है free radical और oxidative stress से connected है तूसरा चीज formation की बात करें तो बाहर की factors बहुत ज़्यादा काम करते हैं बाहर का factor का मतलब कि ये सारा factors आद देखिए आपका जो UV light आप ले रहे हैं जिस तरीके का metabolism आपका हो रहा है जैसा आप smoke और वो सब चीजों की हम बात कर रहे थे caffeine, nicotine की या फिर आप जिस तरीके के radiation को ले रहे हैं air pollution ले रहे हैं gas chamber जैसी उपादी दी जा रही है हमारे देश के शहरों को और ये जो inflammation body में बढ़ रहा है ये सारा कुछ आपके DNA को damage कर रहा है ultra violet rays बहुत अच्छा प्रशान शहाने फ्रम नासिक ने बताया ये सारा का सारा कुछ आपको क्या कर रहा है damage कर रहा है और ये आपको oxidative stress की तरफ ले जा रहा है जो मैंने यहां तस्वीर में दिखाई और आपको free radical पैदा कर रहा है आपके शरीर में oxidation आपके cells को breakdown करता है और इसी को pre-mature aging की बात कहते हैं या disease की बात कहते हैं चाहे वो बिमारी हो चाहे pre-mature aging हो ये दोनों चीज oxidative stress की वज़े से हो रहे हैं free radical पैदा होने की वज़े से हो रहे हैं दोनों ताले जा सकते हैं बिमारी टाला जा सकता है और aging को delay किया जा सकता है जदी oxidative stress को control किया जाए या free radicals को control किया जाए ये simple process है यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो आपके electrons हैं वो pair pair में हैं हमेशा electrons pair form में होते हैं दो-दो-दो के format में हैं लेकिन जब ये एक electron तूट गया आपके oxidative stress की वज़े से oxidative stress की वज़े से ये free radical हो गया एक तूट गया तो ये तूटा तो ये chain reaction है जैसे ही ये तूटा ये आगे गरबढ करना सुरू करता है free radical क्या करेगा damage करेगा ये free radical अगला free radical बनाएगा किस तरीके से तो ये इस तरीके से छीनना सुरू करता है ये free radical ये system है जैसे ही ये बनेगा ये free radical बाजू वाले का छीन के अपने को stable कर लेगा जैसे ही बाजू वाले को छीना वो stable हो गया उसने उसके बाजुवाले का छिन लिया और वो stable हो गया तो यह chain reaction चालू हो जाएगी और बस cancer cell cancer cell बनाते हैं उसी तरीके से यह जो है कोशिका कोशिका यह damage होती चली जाएगी तो यह free radical reaction है और यह जो free radicals है यह naturally body में exist करते हैं और यह होते रहते हैं यह cell damage होते रहते हैं और यह जो है dna पर काम करते रहते हैं anti-oxidant जब हम लेते हैं तो यह जो है इनको naturalize कर देते हैं free radical को seize कर देते हैं और oxidative stress को कम कर देते हैं और इसलिए oxidative stress को कम करने के लिए यह जो है सबसे कारगर चीज है एंटी ओक्सिडेंट लेना और यह जो पूरे के पूरे चीज है यह आप drop के form में ले सकते हैं and that frog आपके पानी में डाल सकते हैं आप जब जब पानी पीते हैं तब यह अपने पानी के bottle में डाल लिया तो काम हो जाता है this is easy solution so super berries drop जिसका नाम है go young acti life और यह 6 super berries से बना हुआ है just add this in your drinking water आपका drinking water जो भी पीते हैं पानी का filter घर में है वहाँ पे घड़ा है मटका है जग है टेबल पे bottle है पानी का जब पानी पीते हैं उसमें पांदस बुन टपका दीजे और that's all उस bottle को शेक करके रख लीजे और पानी पीएं बहुत अच्छा होगा अपने water bottle को ूड बनाईए object of desire बनाईए OOD यह एकदम ऐसा होना चाहिए water bottle की object of desire होना चाहिए उसमें आकर्शन लाईए उसको attractive बनाईए उसको sexy बनाईए उसको जो है एकदम nice cute water bottle खरीद के लीजे आजकल बजार में बहुत अच्छे water water bottle available है मिटल वाले bottles जो की बाहर से stylus हैं और अंदर मिटल है copper के bottle है copper layer के साथ multiple layer वाले तो आप एक अच्छा bottle लीजिए जो एकदम बढ़िया है stylus हो जो आप अपने office के table पे रख सकें कार में रख सकें कहीं चलें तो लेके चल सकें जिम लेके जा सकें कई social gathering में जाएं तो तहलने को जाएं तो लेके जाएं मतलब bottle को अपना fashion statement बनाई है उसके लिए मैंने दो तिन trick दिये आपको tips दिये पहला tip था कि इसको object of desire बनाई है make it wood of yours दूसरा जो है attractive बनाई है इसको जो है attraction लाई है इसके पीछे अब क्या कीजिए कि उस stylist वाले bottle में जिसको आप front कर रहे है उसमें go young active life जरूर टपकाई है पानी भरिए 5-7-10 बुन टपकाई है हो गया आपकी health आपके पास आई अब आप उसको energy level की तरह sip कीजिए और आप देखिए किस तरीके से caffeine nicotine से भी आप बहुत बहतर हो पा रहे हैं ये वो चीज़े जिसको आप purse में carry कर सकते हैं office bag में carry क easy to carry कभी भी भूले नहीं आपके purse में go young active life है क्या आपके office bag में है क्या because आपको इसकी जरूरत दिन बर पड़ेगी सिर्फ ऑफ घर के dining table पे मत छोड़िए इसको carry कीजिए while on hurry जितनी भी जल्दी में हूँ आप आप इसको रखना मत भूलें जैसे आप अपना चस्मा रखते हैं phone रखते हैं वैसे इसको जरूर रख लें मैं तो कहूं कि एक रख के आप bag में छोड़ दें ताकि वो bag में जहां जहां bag है वहां इस्तमाल हो जाए extract of super six berries यहाँ पे छे berries मैंने आपको दिखाए power of berries to keep you day long active fights oxidative stress aging को fight करेगा शान तक battery down leave life fullest not the dullest with go young active life यह मैं कुछ आपको slides दिखा रहा हूं you are energetic और तनाव मुक्त बने रहने के लिए यह berries को बहुत बहतरीन तरीके से बिना आपने साथ स्वाद में इंटरफेर किये अपने पानी में आप इसका इसका इस्तमाल कर सकते है berries के सकती जो आपको पूरा दिन active रह सकता है और यह जो है research based product है छे बेरी का समिस्टरन हमने बनाया है बिना किसी पानी में test डाले, color डाले और no artificial flavor डाले, किसी तरीके का sugar भी नहीं डाला है इसमें हमने honey का base use किया है और वो भी ना मातर में तो यह एक research based product है यहाँ पे डॉक्टर सतिलाल पाटिल का मैंने तस्वीर दिखाया और यह हमारा actual photograph में दिखा रहा हूँ, हमारे R&D lab का जो पूने के biotech park में अवस्तित है और यह जो है certifications हैं जो आप अपने product के डबे पे देख सकते हैं जो WHO, GMP, HCCP, kosher, halal सारे certifications हैं और FSCI भी है इसका माना authentic product at honest price है because यह जो है product की price हमेशा चुकि Goyang का product है तो price honesty होगा और product authentic होगा और price कितनी है तो price सिर्फ 299 रुपीज है इस bottle की 299 रुपीज का product है और offer price जो आपका next money में है वो है 285 और आपको इस product पे BV मिल रहा है 100 का और आज मैं आपको 10% bonus BV announce कर रहा हूँ और यह bonus BV यह अगले सनिवार तक चालू रहेगा और वो BV 10% add कर दिया तो 110 हो जाता है BV तो price MRP 299, offer price 285 and BV is 100 plus 10, मतलब 110 BV और यह चीज सारे के सारे online shopping में available है चाहे वो Amazon हो, Flipkart हो, Geomart हो, Big Basket हो, Tata 1MG हो हर जगह available है और आपके next shopping पे available है और सबसे बेतरीन discount के साथ next shopping में available है और साथ में आपको 110 BV एक product पे next shopping में मिल रहा है और जदि अभी भी आपने next shopping अपने phone में download नहीं किया है तो आप app को अभी download करें और आप जो है इन सारी चीजों का बहतरीन फाइदा उठाएं और सारे BVs जमा करें और एक बढ़िया सा reward लें जिसको इंडिया's first wellness reward program कहते हैं उसके part बने तो ये था हमारा आज का session thank you so much easy way to stay super active day long की चर्चा हमने की और go young active life नाम के इस product को हमने समझा जो drop format में है और easy to carry easy to use और most economical है इसको ना भूल thank you so much and this was all about the session over to host thank you so much sir very informative session और active लखना है रहना है तो active life को साथ में रखे message of the day just write down in the chat box आपका के experience रहा है बहुत सारे लोगोंने इनका इस्तमाल किया है बहुत सारे लोग अभी इस्तमाल नहीं किया है जानकारी नहीं थी great तो इस विसे में अगर किसी का कुछ detail question हो कुछ पुछना चाहते हो we are already at 9 10 I believe so unless they have some question I am available but unless they have some question because it is already late अब जस्विंदर सिंग्जी का कॉस्चन है मैं अन्मूट करना चाहिए जस्विंदर जी स्वागत आप अन्मूट है जस्विंदर जी आपके पास pop-up गया होगा आप अन्मूट कर सकते अपना राइट सर राजेश्ट सर वेरी गुडीपनेंग अम्रेश कुमार जी मुझे वीडियो चालू करनी की मैं सर से मिला हूं अभी आपको सुनते ही जाएं सुनते ही जाएं सुनते ही जाएं और मैंने कोई प्रोड़क बेस चौबीस साल के मेरे कैरियर में आप जैसे उस्ताद मैंने नहीं देखे सर तो साक्षाद डंडवते आपको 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 पता नहीं तो मैंने अठारा किलो वेट लोस किया आप सबको मेरी डेस्टिमनी मिलेगी और लिवर क्लेंजिंग से किया था मुझे पता नहीं था कि वो धर्मात्मा महापूरिश हुमारे साथ ही हैं और आप और सर को देखके इस अफ़तार में मुझे बड़ी खुशी हुई है सो आल बी लोकिंग फोवर्ड तो मीटियों सेशन थैंक्यू साथ थैंक्यू तो किसी का कोश्चन को इसे स्प्रेस्टिक मैं नहीं देख पा रहा हूं जो चैट बैक्स में हो अदर वाइज हम आपके कोश्चन का जरूर जवाब देते बस एक बार आप लोग चैट बोक्स में जरूर लिखें सर के लिए धन्यवाद आपको सेशन कैसा लगा और उसके गाद हम इसे को आप खरें? Yes, great जीवन जी, thank you so much for your response. Great, thank you so much everybody, thank you so much sir. Thank you so much, good night, take care, thank you, bye. झाल झाल